मीठा मीठा बात है कमरिया टू पवन सिंग का ये सौंग जी हाँ जिसने एक नया रिकॉर्ड कायम किया बुछपुरी इंडस्ट्री में अभी तक दो घंटे में वन मिलियन व्यूज कभी किसी के गाने ने क्रॉस नहीं किया है लेकिन पवन सिंग के इस सौंग ने तो भाई महा रिकॉर्ड बना दिया तो चलिए आपको आगे भी बताते हैं वैसे ये बात और है कि इस गाने पर एड़ लगाया गया है जहां तक कि खेसारी के फैंस बोल रहे हैं इस गाने पर एड लगाया तो हम यह कहेंगे भई एड लगाना कोई गलत बात नहीं है खेसारी के भी कई सौंग पर एड लगते हैं फिर मुझा है बंगलिनिया ही क्यों नहीं रहा हो उसे भी एड किया गया था खेर अब हम आपको बताते हैं इस गाने के बारे में और मिठा मिठा बाते कमरिया वन के बारे में तो अगर आप मिठा मिठा बाते कमरिया वन की लिरिक्स सुरेंगे जिसे अरुन बिहारी ने लिखा था और इस लिरिक्स को प्रकास बारोत ने लिखा है तो अरुन विहारी की जो लिखने के शैली है वो जादा कैची लगती है जबकि प्रकास वरोत की जो लिखी हुई लिरिक्स है वो थोड़ी कम कैची है बट अगर पिक्चुराइजेशन की बात करेंगे तो मीठा मीठा बाते कमरिया से मीठा मीठा बाते कमरिया टू जो है वो पर जो पवंद सिंग के जो क्रिटिक्स हैं जो उनके में कमिया देखते रहते हैं उनके लिए आप यहां कह सकते हैं कि वो उन्हें पवंद से पॉन स्टार कह सकते हैं क्योंकि भाई पावस्टार पवंद सिंग का मीठा मीठा बाते का मरिया वन आया था तभी भी लोगों ने यह कहा था, पवन सिंग से ऐसी उमीद नहीं थी, क्योंकि पवन सिंग असलीलता से दूर है, कोसो दूर रहते हैं, लेकिन इस गाने में उन्होंने असलीलता का भरपूर यूज किया है, तो हम आपको बता दे, इस गाने में भी आपको थोड़े कोजी मूमेंट तो दिखेंग हुआ है, आप चाहे तुसे जाकर देख सकते हैं, तोशी त्रिवेदी भी पवन सिंग को कॉंप्लिमेंट कर रही है, आप ये कह सकते हैं, कि डिमपल की कमी उन्होंने इस गाने में पूरी कर दी है, तोशी अब एक भोजपुरी का जाना माना नाम बन चुकी है, भोजपु हर जगह जो लोकेशन वाइस साए, वो श्विमिंग पूल रहा हो, फिर वो चाहे डांस करने के लिए आप हट बना है, जहां पर ये दोनों डांस कर रहे हैं, वो ले लीजे, या फिर इंडोर शूटिंग में आप देख लीजे, जो भी है, सब एक आपको बांधे हुए लेकिन मीठा मीठा बात है, कमरिया, जो भी कहीं न कहीं आपको थोड़ा सा अंतर दिखेगा ही, कहां मीठा मीठा बात है वन की शूटिंग पवन के घर में हुए थी, और इसके लिए पवन ने बहुत ही शांदार लोकेशन चुना है, यहां एक बात और खेसारी की बंगलि पवन के इस गाने की भी शूटिंग होई है तो जो लोग बंगलीनिया वाला बैक्ग्राउंड सोच रहे होंगे कि ये तो कहीं देखा-देखा साल लग रहा है तो सही ये वही बैक्ग्राउंड है जिसे पवन सिंग के मीठा-मीठा बाते कमरिया टू में यूस किया गया है महुचकुरी जगत की होट और मसाले दर गॉसिप के लिए हमें सब्सक्राइब दना बिल्कुल न भूदी